हाई फ्रेंट्स मैंने सुमित आइम फॉम डैली एक्शली मेरा ना हेर फॉल बहुत ज्यादा हो रहा था तो मैंने यूट्यूब वीडियो देखा तो वहाँ पर मुझे डॉक्टर जांगीट का एक वीडियो मिला दे रिकमेंड कि अगर आप हेर फॉल से परहशान है आप स्क क्लिए कैटल के आगया है मैं अपर गॉट्ड क्या मताई करने का कास क्या हो सकता है chyba मुझे रूट कास को बताने के बाद हुब जाइन कि आप PRP प्लस मीजो ट्रीटमेंट के लिए चाहिए PRP प्लस मीजो ट्रीटमेंट मैं फर्स टाइम सुना था डॉक्टर जांगी ने उसके बारे में मुझे elaborate कि PRP होता क्या है मीजो होता क्या है after उन से बात करने के बाद सारा समझने के बाद I'm agree for PRP मैं PRP के लिए agree हो गया मैंने फर्स से टिंग लिया PRP का सेकेंड मीजो हुआ after two sittings मेरा जो प्रॉबलम था वो 90% तक रिट्यूज हो गया फर्स से टिंग में इतना कुछ एफेक्ट मुझे नहीं दिखा then I go to dr. जांगी मुझे कोई इतना एफेक्ट नहीं आया he recommend me Sumit it will take time आप second setting लिजे you found the better result second setting लिया मीजो कर आया second setting I found कि there is a 90% reduction in my hair loss मतलब जो मेरा 40-50 hairs per day reduce हो रहा था hair volume काफित थे नो चुका था मेरा scalp this part से नजर आने लगा था I am too worried about that वो चीज़ हेर फॉल के रुख चुकी दिया I found कि at least hair fall तो नहीं होगा new hair grow हो या ना हो then I continue the procedure मैंने करा अपना 4th 5th month में मेरा जब third session हुआ I found that मेरा hair fall पूरी तरीके से reduce हो चुका था I don't found any hair in my towel after that I completed my last session of PRP today then I found कि मेरा आज hair floss बिल्कुल खतम हो चुका है जो hair volume है वो काफी हद तक थिक हो चुका है and the scalp जो इस एरिया से नजर आता था that also be covered with good volume of hairs so यह best जरनी थी दोक्टर जांगीड के साथ जिन्होंने मुझे इसके लिए गाइड किया and thanks to doctor जांगीड जिन्होंने मुझे मेरे problems मेरे root cause से बाहर निकाल के एक अच्छा hair volume प्रोवाइड किया thanks to skincare and thanks doctor जांगीड for this much professionally given by me